पानिपत के गाओं निबरी में धाई साल के अनुज की दर्दनाक मौत से इलाके में संसनी फैल गई शाम करीब साथ बजे मासुम अनुज घर के बाहर खेलते खेलते अचानक लापता हो गया परिजनों ने राद भर अनुज की तलाश की सूचना के बाद पुलिस ने भी खोजबिन की लेकिन अनुज का कहीं कोई सुराग नहीं लगा सुबह घर के नजदीक एक नाले में अनुज का हाथ दिखाई दिया जिसके बाद परिजनों ने उसे बाहर निकाला तो उसकी सांसे चल रही थी मगर अस्पताल मेलाज के दोरान अडूज ने दम तोड़ दिया पुलिस में बहुत दूना उसे नहीं मिला फिर कैसे बिलाई सुबह में जगी ती में छोबड़ा वा लल्ला जागा तब उसने का के ममी घरा लल्ला का आद दीख रहा ना लेगा पटिया परी ते उसके पटिया ही लीचे पहसे लागा जाए तो हम जब जहां को लाए तो तो पुलिस द्वारा अनुच के शव का पूस्ट मोटम करा जा रहा है पुलिस का कहना है कि परेजनों ने किसी पर भी रंजिश या हत्या का शक नहीं जताया है ऐसे में पूस्ट मोटम रिपोर्ट के आधार पर आगे की कारवाई की जाएगी पानिपत से सचन शर्मा पंजाब केसरी टीवी हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद